क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आप लोग के अपने trustworthy channel CollectiveStudyForSuccess पे आप लोग का स्वागत करता हूं। देखिए ब्रेवो 53 यानी GS Paper 1, ठीक है, ब्रेवो नाम ये लोग देते हैं कई बार, मैंने देखा इसरो, कभी ब्रेवो, ठीक है, कोई भी बात हो। मेन चीज़ है 20 क्वेश्चन है, टोटल 3 घंटे दिए गए हैं, 200 मार्क्स मैक्सिमम हैं, ठीक है। और खंड ए और खंड बी, ठीक है, दो उसमें इसको डिवाइड किया गया 10-10 क्वेश्चंस में, ठीक है। और इसमें जो है 10 क्वेश्चन जो है पहले वाले वो छोटे क्वेश्चंस होंगे, शॉर्ट आंसर्स आपको लिखने हैं। और जो अगले शॉर्ट आंसर 125 शब्दों में, और जो लंबे हैं वो भी 10 क्वेश्चन है, लंबे आंसर्स वो भी 200 वर्ड में लिखने हैं, ठीक है। 200 वर्ड का मतलब ये नहीं है कि आप जो है 200 वर्ड लिखने जाएं। कैलकुलेशन एक रफ होता है कि आप लोग अगर मार्जिन्स वाली कॉपी में करते हो तो एक लाइन में आपके 4-5 शब्द आ रहे हैं, तो आप देख लो कितनी लाइनें आप लिखते हो, रफली कैलकुलेट कर लेना, क्योंकि जगह जो होती है वो फिक्स होती है आंसर कॉपी में, ठीक है। तो इसलिए आपको जो है 200 नहीं 150, 125, ठीक है, ऐसे लिखेंगे तो बढ़िया है। दोनों में टू द पॉइंट लिखना है, कहीं पे भी 200 है तो इसका मतलब ये नहीं कि उलझुल कुछ भी लिखने लगे। क्वेश्चन की डिमांड कोर, जैसे कि हम, हम लोग रोज सुबह जो करंट अफेयर आता है उसमें मेंस आंसर राइटिंग में एक कराता हूँ आप लोग को, उसके एनालिसिस देता हूँ, उसको जरूर देखते रहिए ताकि आप लोग को आसानी हो, ठीक। इंग्लिश हिंदी दोनों में ही है, सारे क्वेश्चन कंपलसरी हैं। क्वेश्चन पार्ट कितने मार्क्स का है वो उसके सामने लिखा हुआ है। कोई भी पोर्शन अगर ब्लैंक रह जाता है जैसे पेपर में तो आप उसको स्ट्राइक आउट कर दीजिए, ठीक है, ये ज़रूरी है। तो खंड आ, ठीक है, सेक्शन ए 8 मार्क्स का क्वेश्चन है। टोटल मार्क्स कित-, यहाँ पे कितना है, ढाई, दो सौ मार्क्स का। UPSC में कितने का होता है, 250 मार्क्स का होता है, थोड़ा ध्यान रखिएगा। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, describe the salient features of Mauryan art and architecture. बहुत इजी क्वेश्चन है और जहाँ तक मैं आपको बताऊंगा किसी का भी तथाकथित जो है सिलेक्शन मटेरियल करने की जरूरत नहीं है, को, कोई भी पैसा उसमें खर्च करने की जरूरत नहीं। सिंपल एनसीईआरटी से ज़्यादातर क्वेश्चंस आए हैं जैसा कि मैंने देखा है, ठीक। ये भी आपको 11th क्लास की जो आर्ट एंड आर्किटेक्चर वाली बुक है उसमें आपको मिल जाएगा मौर्यन आर्ट। वहीं स्तंभ वाला बताना है, एडिक्ट्स वाले बताने हैं, इंस्क्रिप्शन बताने हैं, आर्ट एंड आर्किटेक्चर दोनों के बारे में बताता है, बताना है। लेकिन 8 मार्क्स का 125 शब्दों में लिखना है तो टू द पॉइंट रहेगा, ठीक है। डायग्राम भी इसमें बनाने पड़ेंगे। अगला क्वेश्चन है, 19वीं सदी में उत्तर प्रदेश में पुनर्जागरण के स्वरूप पर प्रकाश डालिए। कठिन क्वेश्चन है, ठीक है। वैसे तो रेनेसा पढ़ा होगा, यूरोपियन यूनियन में कैसा हुआ कैसे नहीं, उत्तर प्रदेश की आपको इसके लिए हिस्ट्री पढ़नी पड़ेगी, ठीक। तो ये क्वेश्चन जो है आपको थोड़ा सा इसमें ज़्यादा मेहनत चाहिए। अगला है, illustrate the contribution of nationalist leader Bal Gangadhar Tilak. क्या बात है, in the struggle for the freedom of press, press की फ्रीडम के लिए। इसके लिए ये एक बार जेल भी गए थे 1908 में, आपको पता होगा। तो फ्रीडम ऑफ प्रेस के लिए उन्होंने क्या क्या किया कंट्रीब्यूशन। अब यहाँ पे बाल गंगाधर तिलक ने क्या क्या किया वो नहीं है, सिर्फ जो उनका स्ट्रगल है फ्रीडम ऑफ प्रेस के लिए, उसके बारे में ही लिखना है। आपको क्या आता है, कितना आता है बाल गंगाधर तिलक से, उससे कोई मतलब नहीं एग्जामिनर को। अगर आपने डिमांड जो क्वेश्चन की है उसके अनुसार आंसर नहीं लिखा, नंबर नहीं मिलेंगे। ठीक, फोर्थ वाला क्वेश्चन है, भारत में जनसंख्या विस्फोट के कारणों का उल्लेख कीजिए तथा इस समस्या से निपटने के लिए सुझाव दीजिए। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, डिस्कस इसमें डायरेक्ट वर्ड है। ठीक, यहाँ पर कोर क्या है, पॉपुलेशन एक्सप्लोजन इन india, इसके कारक बता दो, कारण बता दीजिए और फिर सजेशन दे, दे दीजिए। ठीक, आपका फैमिली प्लानिंग जो है उसमें आपका किस तरीके से कॉन्ट्रासेप्शन और वो सब चीज़ें होनी चाहिए, वैसेक्टोमी, ट्यूबेक्टोमी, बहुत सारी चीज़ें आप लिख सकते हो। कारण पहले बताओ फिर सजेशन बताओ। ठीक, ज़्यादातर देखा गया है कि महिलाओं का ही जो है ज़्यादातर किया जाता है, लेकिन पुरुषों को भी कराना चाहिए। और फिर कई सारी जो है कंट्रासेप्टिव पिल्स आती हैं। ठीक, आशा वर्कर्स का बहुत बड़ा रोल है, बहुत सारे पॉइंट्स हैं इसमें, आप आराम से इसको लिख सकते थे। पांचवा क्वेश्चन जो है evaluate the role, evaluate directive word है, आपको जो है मूल्यांकन करना है info role of information technology and internet in social empowerment. ठीक, इंफॉर्मेशन इंटरनेट आप क्या यूज़ करते हैं उससे कोई मतलब नहीं है, यहाँ पर इसका उपयोग करते हुए किस प्रकार से सोशल एम्पावरमेंट हो रहा है इसको आपको बताना है, मूल्यांकन करना है कि भैया हो रहा है कि नहीं हो रहा है। जहाँ हो रहा है वो भी बताना है, जहाँ नहीं हो रहा है इसकी वजह से वो भी बताना है। ठीक है, तो ये चीज़ें कई बार होता है, शेमिंग होती है, वीमेन तक जो है पहुँच नहीं इंटरनेट की, ये ज़्यादातर देखा गया है। ठीक, कई बार जो है बुलिंग करते हैं। ठीक, बाकी जो है सोशल एम्पावरमेंट भी हो रहा है भैया, बहुत जगह शी बॉक्स करके है आपका, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो महिलाओं का जो सशक्तिकरण एम्पावरमेंट कर रही है, तो उसको भी आपको यहाँ पे लिखना है। महिलाओं तक ही सीमित मत रहना, सोशल एम्पावरमेंट कह रहा है तो एस सी एस टी सब के बारे में, जितने भी हाशिए पे जो हमारे समुदाय हैं, marginalise section of the society, उन सब के बारे में आपको लिखना पड़ेगा। सोसाइटी से यह वाला क्वेश्चन था। ठीक, एन सी ई आर टी अगर आप पढ़ोगे, कौन सी इलेवेंथ ट्वेल्थ वाली, और उसको जो है currentaffairs से आई टी से जोड़कर ये क्वेश्चन है, करंट के एग्जाम्पल भी आपको देने चाहिए इसमें। ठीक, एग्जाम्पल देते हैं तो ज़्यादा अच्छा रहता है। Question number six, when poverty is transmitted over generation it becomes a culture. Elucidate, बहुत अच्छा क्वेश्चन बनाया है। पॉवर्टी मतलब क्या है कि जैसे मैंने आप लोग कई बार बताया है कि लोन लेते हैं, ठीक, सूदखोरों से, मनी लेंडर से जो है गांव में, और वो मनी मतलब जो लिया जाता है ज़्यादातर क्या है कि शादी करने के लिए, बीमारी हो गई सब के लिए जो मनी दिया जाता है उस पर जो ब्याज लगाते हैं बहुत ज़्यादा होता है, उसकी वजह से ना तो वो उसको चुका पाते हैं और उनके जो है पुश्ते जो है वो फिर वो चुकाते चुकाते हमेशा गरीबी में ही रहते हैं और एक ये कल्चर बन जाता है। तो इसको जो है ये बोलते हैं ना विशियस साइकिल ऑफ पॉवर्टी, तो उस प्रकार से आपको यहाँ पे आंसर लिखने था। पॉवर्टी क्या होती है वो आपको जो है इसमें बताना पड़ेगा। ठीक, एब्सोल्यूट पॉवर्टी की बात हो रही है यहाँ पर कि जो है रिलेटिव पॉवर्टी की बात हो रही है, थोड़ा सा बताते हुए।
जो है इसमें आपको बताना है, ठीक। कल्चर कैसे बन रहा है ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है इसमें बताना, क्योंकि जब भैया लोन लदा हुआ है तो आप क्या करते हो कि भैया फिर आप आमदनी कुछ होती नहीं तो उनके यहाँ बिना पैसे के आपको बंधुआ मजदूरी करनी पड़ती है, तो वो कल्चर बन जाता है। इस प्रकार से आपको स्पष्ट करना है। सातवां क्वेश्चन कह रहा है यहाँ पर हेरिटेज आर्च क्या है, आर्क क्या है, underline its importance in, in Uttar Pradesh in terms of tourism potential. बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, currentaffairs क्वेश्चन है रिलेटेड, ठीक। इंपॉर्टेंट है कि आप लोग टूरिज्म मिनिस्ट्री, मैंने आप लोग को इसका वेब लिंक भी दिया था अपने चैनल पर कि ज़रूर देखो, पूछा जाएगा इससे क्वेश्चन, और देखिए आया हुआ है। स्मार्ट सिटी मिशन, कितना मतलब क्लीशे क्वेश्चन हो चुका है ये, कितनी बार आ रहा है, फिर से आ रहा है। ये यूपी का, यूपी से संबंधित तीसरा क्वेश्चन है इस वाले पेपर में। स्मार्ट सिटी मिशन क्या है? पूर्वी उत्तर प्रदेश, ईस्टर्न, ठीक है ना, इसमें इस योजना हेतु चुने गए नगरों की प्रमुख विशेषताओं की विवेचना कीजिए। स्मार्ट सिटी उत्तर प्रदेश में कहाँ कहाँ है, इससे संबंधित एक मैंने बहुत अच्छी एक पिक बना के आप लोग को दी थी, ठीक, याद होगा आप लोगों को। तो उसमें जो है आपको पता होगा भैया ईस्टर्न सिटी कौन कौन से, बनारस है, ये सारी चीज़ें, इलाहाबाद, तो प्रयागराज, तो उसको फिर आपको बताना है कि क्या मेन कैरेक्टरिस्टिक्स हैं सिटी जो ईस्टर्न उत्तर प्रदेश में है, उसके बारे में डिस्कस करना है। तो ज़्यादातर हेरिटेज पे वो किया जा रहा है, तो ये आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता था आंसर। लेकिन आपको ईस्टर्न अगर उत्तर प्रदेश की जो स्मार्ट सिटी वही नहीं पता है तो दिक्कत होगी। तो यहाँ पे देखिए आठ मार्क्स का है, तो स्मार्ट सिटी मिशन दो तीन लाइनों में समझाओ, फिर मेन फोकस यहाँ पे रखो, दो मार्क्स इसके हैं, छः मार्क्स इसके हैं, ठीक। इस तरीके से जो है आपको विभाजित करना चाहिए जो क्वेश्चन है उसके वर्ड्स भी और नंबर्स भी। अब देखिए चौथा क्वेश्चन उत्तर प्रदेश है, उत्तर प्रदेश की सिंचाई परियोजनाओं का सोदाहरण सहित विस्तृत विवरण दीजिए। Give an account of irrigation projects of Uttar Pradesh in detail with suitable example. अब आपको तो ये लग रहा होगा कि भैया कौन सी किताब पढ़ें, उत्तर प्रदेश की जो वेबसाइट हैं उनको देखना पड़ेगा, ठीक। मैंने आप लोग बताया है वेबसाइट पे मेन मेन चीज़ें क्या देखनी होती हैं, फिर से बता रहा हूँ, सुन लीजिए ध्यान से। अबाउट अस, उनकी स्कीम, पब्लिक स्कीम जो होती है, प्रोग्राम्स जो होते हैं, दूसरी चीज़, तीसरी चीज़ फ्रिक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन, ठीक। ये चीज़ें तो आपको मेनली करनी ही करनी है। अब अगर आप इरिगेशन वाली उसमें जाओगे तो वहाँ पे आपको जो है स्कीम और कौन कौन सी जो है चल रही है प्रोग्राम प्रोजेक्ट, वो आपको मिल जाएगा। तीन चीज़ें ये करते रहो भैया, कौन किसके बुक से कहीं कुछ नहीं जाना है, सिंपल सी चीज़ें हैं। वेबसाइट भी बता दी, वेबसाइट के अंदर क्या देखना सिर्फ बता दिया, पूरी वेबसाइट पढ़ने की जरूरत ही नहीं है। टेंथ क्वेश्चन और इस सेक्शन का आखिरी क्वेश्चन है, mention various festivals which are celebrated in Uttar Pradesh. बहुत ज़्यादा इजी क्वेश्चन है, ठीक। कुंभ मेला है और भी रामलीला, बहुत सारे जो है फेस्टिवल के बारे में आप बता सकते हो, कोई इसमें वो नहीं है। बस ये है कि आठ मार्क्स का तो मेन मेन जो है उनको आपको लिखना पड़ेगा।
ठीक, फेस्टिवल्स में आप देखो सिर्फ हिंदू वाले में भी मत जाना, सब सबको लिखोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ऐसा देखा था, थोड़ा डाइवर्सिफाई करना चाहिए। तो ये पांचवा क्वेश्चन, पहले दस क्वेश्चन में पांच क्वेश्चन उत्तर प्रदेश से, तो अब उत्तर प्रदेश में इस बार काफ़ी ज़्यादा फोकस किया गया है। अगला क्वेश्चन सिंपल सीधा एनसीईआरटी से क्वेश्चन है। अब एनसीईआरटी हिस्ट्री के लिए क्या पढ़नी है भैया? आर एस शर्मा, आपका सतीश चंद्रा और आपकी मॉडर्न के लिए जो है स्पेक्ट्रम। लेकिन मैं फिर भी कहूँगा सिक्स, सेवेंथ, एट्थ और फिर ट्वेल्थ, ये आपकी ट्वेल्थ ट्वेल्थ के तीन पार्ट हैं एनसीईआरटी जो नई वाली, इनको पढ़ लो और ये पढ़ लो, बस इसके अलावा और कुछ नहीं करने की जरूरत है। क्वेश्चन क्या है? गुप्त काल को प्राचीन भारतीय इतिहास का स्वर्ण युग क्यों कहा जाता है? ठीक, बस क्यों पूछा गया वाई तो बता दो। कई बार इसको जो है ये बोल, ऐसा क्वेश्चन आता है कि गोल्डन एज बोलते हैं बट नहीं था, वो वहाँ नहीं जाना, इसमें बस क्यों पूछा गया है, स्वर्ण युग बोला जाता है ये बताइए आप। ठीक, हिंदी का बहुत ज़्यादा वो था, आर्किटेक्चर बहुत अच्छा था, ये सारी चीज़ें। ठीक, अगला क्वेश्चन है ट्वेल्थ, भगत सिंह द्वारा प्रतिपादित क्रांतिकारी दर्शन पर प्रकाश डालिए। अब कई बार मैंने आप लोगों को बोला भी है, पढ़ाता भी हूँ कि भैया रिवोल्यूशनरी टेररिज्म बोला जाता था, लेकिन अगर भगत सिंह जी का आप देखोगे तो उनकी जो रिवोल्यूशनरी फिलॉसफी थी, जैसे फिलॉसफी ऑफ बॉम्ब इनकी बुक है, ठीक है, तो वो क्या चीज़ बताती थी, रिवोल्यूशनरी फिलॉसफी क्या होती है कि भैया उसमें रिलीजन का कोई मतलब नहीं है, ठीक, आपको जो है सिर्फ जो है अंग्रेजों से ही नहीं बल्कि हर तरीके की स्वतंत्रता चाहिए, ठीक है, थोड़ा सोशल मतलब अपलिफ्टमेंट भी होना चाहिए, वो सारी चीज़ें इसमें थी। तो इनका जो रिवोल्यूशनरी फिलॉसफी जो दर्शन था वो बहुत ही अलग था। ठीक, कई बार आपने देखा होगा कि इन्होंने वो लेजिस्लेटिव असेंबली में बम भी फेंका, लेकिन उसमें कोई भी जो है हानिकारक वो वस्तुएं नहीं थी, सिर्फ लोगों को सचेत करने के लिए था। हाँ, अब जहाँ ज़रूरत पड़े भैया लाला लाजपत राय की बदला लेना तो वहाँ पे वो भी था। तो ये कुछ चीज़ें आपको भगत सिंह जी के द्वारा जो दी गई रिवोल्यूशनरी फिलोसफी में, उसको अगर आपने पढ़ा है, जो कि पढ़ेंगे आप एनसीईआरटी में आसानी से मिलता है, तो उसको आप कर सकते हो और उससे ज़्यादा कुछ नहीं करना है। पचास किताबें, कई लोग बोलते हैं भैया सिलेक्शन मटेरियल उसमें बताएंगे आई ओ सी एल, पता नहीं क्या क्या बताते हैं, बी पी पहले भी ये पढ़ो, कंपाइलेशन, कुछ नहीं, सिर्फ कितना कम पढ़ोगे, जितना रेलेवेंट पढ़ोगे, जितना क्वालिटी उतनी ज़्यादा रहेगी, उतना ज़्यादा आप रिवाइज करके आंसर लिख पाओगे समझ कर। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है, explain the points of ancient Indian knowledge. ठीक, explain the points of ancient Indian knowledge on the basis of which India was designated as Vishwa Guru. भैया ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इस समय फोकस कल्चर पे बहुत ज़्यादा। कल ही मैंने currentaffairs में बताया भी था कि जब इलेक्शन पास आते हैं तो लोग कल्चर पे ज़्यादा ध्यान देते हैं, और कल्चर का मेन काम क्या है, पढ़ना क्यों ज़रूरी है, इसको आपको पढ़ना ही पड़ेगा। पीपल कनेक्ट, पीपल कनेक्शन एक दूसरे से करते हैं कल्चर के। अगर आप आपकी भाषा सेम भाषा है लोकल के लोग से, तो आप ज़्यादा अच्छे से कम्युनिकेट कर पाओगे, ज़्यादा अच्छा कनेक्ट कर पाओगे। इसलिए मैं कह रहा हूँ कल्चर पे ध्यान दीजिए। वही सारे क्वेश्चन देखिए यहाँ पे पूछे गए। आर्य शर्मा सीधे विश्व गुरु की बात की जा रही है यहाँ पर। भैया हमारे यहाँ नालंदा, तक्षशिला, इतनी बड़ी बड़ी यूनिवर्सिटीज़ थी, knowledge का सेंटर था india.
ठीक, आज हम जो है 200 टॉप की जो है यूनिवर्सिटीज़ में नहीं आ पाते हैं, लेकिन पहले हम टॉप पे पूरी दुनिया से लोग हमारे यहाँ आते थे, पढ़ाई करते थे। ठीक, तो ये बहुत ही मेजर पॉइंट है जो आपको इसमें मेंशन करना ही करना था। इसी प्रकार से और भी चीज़ें आप इसमें मेंशन कर सकते हैं। 14 जो है क्वेश्चन ये कहता है throw light on the factors, कारक बताने हैं आपको, of continuity and change in Indian society. NCERT 11th class की जो है पढ़ी है, डायरेक्ट आपको ये हो जाएगा। जैसे कि आप देखो कि जो पहले फैमिली सिस्टम क्या था आपका, जॉइंट फैमिली सिस्टम था, संयुक्त वाला, अब क्या है न्यूक्लियर हो गया है, ठीक, सिर्फ लोग बाहर रह रहे हैं, तो ये एक सोसाइटी में चेंज आया है। ठीक, पहले जो है लोग मतलब आपका बहुत ही ज़्यादा रूढ़िवादी होते थे, बहुत ऑर्थोडॉक्स होते थे, अब वो चेंज आई है वेस्टर्नाइजेशन की वजह से समझ लो या जो भी है। ठीक, लोग पहले जो है साथ में रहना सोच ज़्यादा पसंद करते थे, अब थोड़ा इंडिविजुअलिस्टिक हो गए हैं। हर किसी को अपना जो है अपना, सब लोग एक साथ बैठ के टीवी देखते थे, अब अपना मोबाइल उठाया वेब सीरीज देख रहे हैं पता नहीं कौन सी। ठीक, तो ये सारी चीज़ें आपको फैक्टर्स आसानी से एनसीईआरटी वाले से आप कर सकते हो, बहुत ज़्यादा कुछ पढ़ने के लिए इसके लिए ज़रूरत नहीं है इधर उधर। एनसीईआरटी नहीं पढ़ा फिर आप कुछ भी करते रहो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई भी आपको वही चीज़ घुमा फिरा के जो है इधर उधर से कॉपी पेस्ट कर करता रहे, कुछ नहीं होने वाला है अगर आपने रेलेवेंट सोर्स से नहीं पढ़ा है तो। ठीक, फिफ्टींथ क्वेश्चन है डिफाइन ग्लोबलाइजेशन, वैश्वीकरण एंड प्राइवेटाइजेशन, डिस्कस their objective. अब कई लोग बोलते हैं भैया जीएस पेपर 3 में पूछा जाना चाहिए था, ऐसा नहीं है। कुछ कुछ जो कॉन्सेप्ट हैं, जो क्वेश्चंस हैं वो ऐसे है जीएस पेपर 1 और जीएस पेपर 3 में जो है आते हैं, जीएस पेपर 2 में भी आएंगे, लेकिन ये पेपर 1 में आया है तो आपको इसको जो है इंडियन सोसाइटी के परिप्रेक्ष्य में बताना है, ये चीज़ मेन है। अगर ये जीएस पेपर 3 में आता तो आपको अर्थव्यवस्था के हिसाब से बताना चाहिए था, बताना पड़ेगा। ये समझ में आ गए अगर बात तो भैया बढ़िया है। ठीक, तो यहाँ 12 मार्क्स का क्वेश्चन है, ग्लोबलाइजेशन और प्राइवेटाइजेशन अलग अलग बताओ, उनके ऑब्जेक्टिव उद्देश्य बताओ और भैया एग्जाम्पल दीजिए। ठीक, क्वेश्चन नंबर 16 कहता है जातीय गठजोड़ धर्मनिरपेक्ष तथा राजनीतिक कारकों से उत्पन्न होते हैं, ना कि आदिम पहचान से। चर्चा कीजिए। Caste alliances emanate from secular and political factors and do not spring from primordial identities, discuss. जैसा कि आज के टाइम पे आप देख रहे हो, वोट बैंक पॉलिटिक्स की वजह से जातीय गठजोड़ बन रहे हैं। कई सारे आप देखोगे गठबंधन जो होते हैं पॉलिटिकल पार्टीज़ के या फिर, तो वो क्या होता है कि भैया हाँ इस समुदाय की जो एक पार्टी है, पॉलिटिकल पार्टी है, इस कास्ट की पॉलिटिकल पार्टी, इसको ले लो तो ये वाला वोट हमें मिल जाएगा। ठीक, तो यहाँ पे ये कहना चाह रहा है जो जातीय गठजोड़ हैं पहले चली आ रही उनकी वजह से नहीं चल रहा है, अब जो पॉलिटिकल फैक्टर्स हैं, सेकुलर फैक्टर, उसकी वजह से चल रहा है, ठीक। सारे जो अलायंसेस बन रहे हैं कास्ट के कि भैया ये जो है ओबीसी वाले हो गए, ठीक है, ये जो है ये कुर्मी कास्ट हो गई, ये आपका राजपूत कास्ट हो गई, ये आपकी जो है ब्राह्मण हो गया, तो ये सारी चीज़ें जो चल रही हैं ये पॉलिटिकल फैक्टर हैं इसके, ना कि पहले से जो वर्ण सिस्टम चलता था वो अब नहीं है, अब ये हो गया है। इस पर आपको डिस्कस करना है, तो दोनों चीज़ें दोनों पहलू बताकर बैलेंस ओपिनियन आपको देना पड़ेगा, ठीक। इसमें आप किसी पॉलिटिकल पार्टी वार्टी का नाम मत लेने लगना इसमें, ठीक है। आपको जो है तटस्थ रूप से थर्ड पार्टी, थर्ड पर्सन के तरीके से आपको इसका आंसर लिखना चाहिए। सेवनटीन क्वेश्चन कह रहा है describe the causes of origin, structure, weather associated with tropical cyclones, ठीक। तो अब देखो ज्योग्राफी से क्वेश्चन आ गया। अब ये क्वेश्चन के लिए आपको कौन सी जो है धन्ना सेठ वाली या कोई बहुत ही तगड़ी कोई बुक पढ़ने की जरूरत है? कुछ नहीं। इलेवेंथ क्लास की या फंडामेंटल ऑफ जो है फिजिकल ज्योग्राफी पढ़ोगे आपको मिल जाएगा इसमें। मैं कहता हूँ आप इलेवेंथ ट्वेल्थ वाली जो है वो तो दो चार बुक्स जो हैं वो तो अच्छे से पढ़ लो, उसके अलावा कुछ पढ़ने की जरूरत नहीं। लेकिन बेस अगर आपको ज्योग्राफी थोड़ा वो है तो सिक्स क्लास से आपको पढ़ना चाहिए, ठीक। ओरिजिन कैसे, स्ट्रक्चर कैसे, बारह मार्क्स का बहुत ही बढ़िया जो है आप ट्रॉपिकल साइक्लोन का पूरा दिखाओ। लो प्रेशर सिस्टम होता है, एंटी क्लॉकवाइज नॉर्थ हेमिस्फीयर में होता है, दक्षिणी गोलार्ध में जो है एंटी क्लॉकवाइज होता है, ठीक है, दक्षिणी गोलार्ध में क्लॉकवाइज होता है। तो इस तरीके से सारी चीज़ बताओ। ओरिजिन कैसे है, पहले आपका जो है सरफेस वाटर वार्म होना चाहिए, फिर उसका स्ट्रक्चर जैसे बना होता है, फिर वेदर फिनोमिनन भैया बारिश और कई कोस्टल एरियाज में तो फ्लडिंग भी हो जाती है, ये सारी चीज़ें बताओ, ठीक। और लेटेस्ट कोई आया आया तो उसका आंसर आप एग्जाम्पल दे के ही बता सकते हैं। एटीन क्वेश्चन कहता है discuss the factors affecting rural settlement pattern in India. Human geography twelfth class की सीधा क्वेश्चन पूछा गया है। फिर से मैं एम्फेसिस कर रहा हूं, एनसीईआरटी नहीं पढ़ोगे कोई कुछ बताता रहेगा, कुछ नहीं होने वाला, कोई पैसा किसी को नहीं देने की जरूरत है। एनसीईआरटी फ्रीली अवेलेबल है। हाँ, किस तरीके से क्या पढ़ना है, कितना पढ़ना है, कोई डाउट है वो पूछना है तो उसके लिए जो है आपको एक मेंटोरशिप की ज़रूरत है। किसी की जो है ये मटेरियल खरीदने की ज़रूरत नहीं है, मटेरियल से कुछ नहीं होने वाला, मटेरियल तो फ्रीली अवेलेबल है। मटेरियल से सब कुछ हो जाता तो जो है इतने स्कूल बनाकर टीचर्स की भर्ती करने की ज़रूरत ही नहीं थी, सरकार अपना मटेरियल छपवाती और घर घर बंटवा देती, ठीक। तो अफेक्टिंग रूरल सेटलमेंट फैक्टर्स क्या क्या हैं, पहले ऐसे मंदिर होता था उसके इर्द गिर्द रहते थे, तालाब है उसके इर्द गिर्द रहते थे रूरल सेटलमेंट, ठीक। जाति उस पर क्या है कि बीच में जो है कंसनट्रेटेड वो रहता था और कुछ छोटे छोटे दो तीन गाँव, दो तीन घरों के जो है हैमलेट्स होते थे किनारे, ठीक। ये सारी चीज़ें हैं, नदी के आसपास होते थे घर। सिंपल सा ह्यूमन ज्योग्राफी वाली बुक में दे रखा। नाइनटीन्थ क्वेश्चन है describe earthquake belts in India. चार तरीके के हैं यहाँ पर भारत में। दिल्ली वाला जो ज़्यादा खतरनाक वाला सिस्मिक जोन नाम से आपको ये मिल जाएगा, अपना जो है एनसीईआरटी में, ये इलेवेंथ क्लास वाली में, जो india वाली है, ठीक, उसमें आप देखोगे तो डायग्राम बनाकर भारत का दे रखा है, वो डायग्राम आपको यहाँ पर बनाना पड़ेगा, मैपिंग करनी पड़ेगी। अगला क्वेश्चन देखिए, पहले वाले 10 में से 5 क्वेश्चन थे उत्तर प्रदेश से, अब इस वाले पार्ट में जो बारह बारह मार्क्स वाले क्वेश्चन है उसमें एक उत्तर प्रदेश का क्वेश्चन आया है, presenting the details of the popular folk songs in the Purvanchal region of Uttar Pradesh, mention their salient features. बहुत बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, भोजपुरी वाले फोक सॉन्ग्स, ठीक, पूर्वांचल रीजन की बात हो रही है, उत्तर प्रदेश का जो ये इधर वाला रीजन है, ठीक है, गोरखपुर आपका जो है, गाजीपुर, आजमगढ़, इधर के फोक सॉन्ग्स की बातें हो रही हैं, उसके सेलिएंट फीचर्स बताने हैं। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, आराम से आप इसको कर सकते हैं, ठीक। इसी प्रकार से जो है जीएस पेपर, देखिए मैंने हिंदी का एस्से का ऑलरेडी वीडियो दे दिया है, एनालिसिस का जरूर देख लीजिएगा। GS Paper 1 का ये रहा, 2 3 4 सब मिलेगा आपको हमारे चैनल पर, और इस पीडीएफ की लिंक भी मैंने जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। 2023 में अगर आप लोग को तैयारी करनी UPSC UPPCS के लिए तो nine six five zero three four seven two seven two हमारा नंबर है, इस पर आप कॉल करके हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। पूरा बेसिक और जो मोस्ट रेलेवेंट है वही हम पढ़ाते हैं, कोई आपको जो है पूरा गठरी बांध के मटेरियल नहीं दिया जाता है जो आप पूरा 5 साल में पढ़ ही ना पाओ। हम ऐसा मटेरियल देते हैं जो सबसे रेलेवेंट है और कम से कम 5 बार रिवाइज करके ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन की प्रैक्टिस करके और उसके बाद एग्जाम में आप पूरी तरीके से कॉन्फिडेंस के साथ में एग्जाम को दो, ये हमारा मेन मोटिव है। साथ ही साथ वन टू वन पर्सनलाइज्ड आपको काउंसलिंग मेंटोरशिप की जाती है। Nine six five zero three four seven two seven two हमारा नंबर, इस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। बाकी पेपर्स की जो है एनालिसिस आपको मिल जाएगी। एक प्लेलिस्ट भी मैंने बना दी UPPCS Mains 2022 करके करके है, तो इसको आप लोग फॉलो कर लेना। टेलीग्राम चैनल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, उसको ज्वाइन कर लेंगे तो ईजिली सारी चीज़ें आपको वहाँ पर मिल जाएंगी विद ऑल नोटिफिकेशन। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप लोग से लेते हैं जय, आप लोगों से लेते हैं अलविदा। जय हिंद, जय Bharat, all the very best है, वंदे मातरम।